तो नमस्कार दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इसमें बात करने वाला, अगर आप भी सी एस सी बेली या साहस जनसेवा केंद्र चलाते हैं तो आप लोगों को photo upload करने का दोस्तों ऑप्शन आ चुका होगा और आप भी अपना photo का दोस्तों अपने सेंटर का photo upload करना चाह रहे होंगे। तो वहाँ पर अगर आप photo कैप्चर कर रहे होंगे तो हो सकता है आपका photo कैप्चर ना हो पा रहा हो, या आप प्रकार से आप photo कंपोज नहीं कर पा रहे हैं, या आप photo upload नहीं कर पा रहे हैं, आप photo का साइज़ कम नहीं कर पा रहे हैं। तो आप लोग किस तरीके से photo को साइज़ कम करने वाले हैं, किस तरीके से आप photo को कैप्चर करेंगे, किस तरीके से photo को कंपोज करना है, मैं पूरी जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो में। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को कैप्चर इमेज पे क्लिक कर देना है, यस करना है। यस करने के बाद आप लोगों को दोस्तों एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। एप्लीकेशन इंस्टॉल कैसे करना है मैं आप लोगों को अभी आगे बताने वाला हूँ। तो सिंपली यहाँ पर ये एप्लीकेशन आ चुका है। तो यहाँ पर आपके सामने कैमरा और एक ऐप जो मैं बताऊंगा उसका ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा बी छः सौ बारह। सिंपली आप लोगों को इस, इसको ही सेलेक्ट करना है। सिंपली यहाँ पर मैं जस्ट वन पे क्लिक कर देता हूँ और इस पर जैसे ही क्लिक करता हूँ आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाए। सिंपली आप लोगों को कुछ इस तरीके से photo को कैप्चर कर लेना है। photo को कैप्चर आप लोगों को कुछ दूर से करना है, आप लोगों को बिल्कुल पास से नहीं करना है। और इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा है कुछ इस तरीके से आप लोगों को कैप्चर कर लेना है इमेज को। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी इमेज जो है सेव्ड हो चुकी है सक्सेसफुली। उसके बाद आप लोगों को कंपोज करना है। कंपोज किस तरीके से करना है मैं आप लोगों को अब दिखाने वाला हूँ। अब मेन टॉपिक होने वाला है कि किस तरीके से आप photo को कंपोज करेंगे। और इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आप लोगों को यहाँ पर दोस्तों ये एडिट का ऑप्शन दिख रहा होगा, सिंपली आप लोगों को इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने दोस्तों पहला photo आ जाएगा जो आपने अभी कैप्चर किया था। तो मैं इसका साइज़ अभी कम करने वाला हूं। तो सिंपली यहाँ पर आप लोगों को क्रॉप दिख रहा है, सिंपली आप लोगों को क्रॉप कर देना है। क्रॉप करने के बाद जितना आप लोगों को photo चाहिए सिंपली आप लोगों को कुछ इस तरीके से क्रॉप कर लेना है। तो यहाँ पर मैं क्रॉप कर लेता हूँ। क्रॉप करने के बाद सेव कर लेना है। सेव करने के बाद अब दोबारा से मैं गैलरी में जाता हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ इसका साइज़ कम हुआ या नहीं हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये photo मैंने अभी कैप्चर किया है। तो इसका मैं आप लोगों को दिखाता हूँ साइज़ अभी क्या है। तो photo इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका साइज़ अभी सात सौ के बी का है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी लोकेशन भी चेंज नहीं हुई है। तो अभी मैं आप लोगों को और दिखाता हूँ किस तरीके से कम करना है। तो यहाँ पर मैंने सिंपली इस तरीके से यहाँ पर photo को दोबारा से ओपन कर लिया है और दोबारा से ओपन करने के बाद आप लोगों को दोबारा से एडिट पे जाना है। कैप्चर कर लेता हूँ और सेव पे क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद सेव पे क्लिक करना है। दोबारा से मैं जाता हूँ photo पे और इसका मैं आप लोगों को दिखाता हूँ साइज़ कम हुआ है या नहीं हुआ। यहाँ पर ये photo आ चुका है और अभी मैंने इसे क्रॉप किया था तो, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सौ इक्यानवे के बी का हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी लोकेशन भी नहीं चेंज हुई है। तो यहाँ से आप लोगों को दोबारा से जाना है और इस photo को दोबारा से क्रॉप करना है। तो इसलिए मैंने कहा था कि photo को आप लोगों को थोड़ा सा दूर से खींचना होगा, क्योंकि वहाँ पर अगर आप दूर से खींचते हैं तो आप इसे क्रॉप करके अपने photo का साइज़ कम कर सकते हैं। और इसमें अगर आप अपने ऐप से जो है एडिट करेंगे तो उसमें आपकी लोकेशन चेंज हो जाएगी, जिसकी वजह से आपका दोस्तों photo नहीं लेगा। तो यहाँ पर आप लोगों को दोबारा से कुछ इस तरीके से क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आप लोगों को दोबारा से जाना है और यहाँ पर मैं दोबारा से आ चुका हूँ। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ photo का साइज़ कम हुआ या नहीं हुआ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो साइज़ है कम हो चुकी है और यहाँ पर आप लोगों का जो लोकेशन है वो भी चेंज नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग कुछ इस तरीके से photo को कंपोज कर पाएंगे। उसके बाद आप लोगों को दोबारा से जाना है और यहाँ पर upload photo पे क्लिक करके आप लोगों को अपना यूज़र आईडी पासवर्ड डाल करके अपनी photo को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आप लोगों को upload कर देना है। डायरेक्ट हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। जबकि मैंने दोस्तों मैंने भी कुछ इस तरीके से upload किया था और इजी तरीके से हो गया था। अगर आप कोई दूसरा मेथड दोस्तों अप्लाई करेंगे तो आपका नहीं होगा। तो सिंपली अगर आप इस ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक पोस्ट ओपन होगी, वहां पर आप लोगों का डाउनलोड लिंक मिलेगा। सिंपली आप उस पर क्लिक करेंगे, आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी। अगर आप लोगों की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद, बाय बाय।